23 जून 2023 राशी भल दिन शुक्रवार नमस्काल सुप्रभात आप देख रहे हैं पंजाब केजरी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसा बीतेगा आपका आज का दिन कौन सा उपाय बना सकता है आपका दिन पहतर लेकिन उसते पहले आज का पंचांग आज की तिथी पंचमी आज का नक्षत्र मघा आज का करण बव आज का पक्ष शुकल पक्ष आज का योग वज्र तो छलिए अब जानते हैं कैसा रहने वाला है आपका दिन मेश मेश राशी वाले जातक नए विचारों को आत्मसाद करने में सफल रहेंगे आप कुछ समय समाज की भलाई के लिए काम करने के लिए भी दे सकते हैं आप धर्मार्थ कारिक्रमों में भाग ले सकते हैं प्यापार में साजेदारों से संबंध अच्छे रहेंगे व्रिश, व्रिश राशी वाले जातकों का दिन की इंकम काफी एच्छी रहेगी आपने जो काम सोच रखा था उसमें आप एक एक करके निप्टेंगे काम के सिलसले में आपको बहतरी नतीजे मिलेंगे प्रेमी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे मिथुन, मिथुन राशी वाले जातकों का दिन अपने कारे को अनुभवी व्यक्ति की राय लेना आपके लिए फायदे मंद रहेगा जीवन साथी के साथ अपने रिश्टे को लेकर आप काफी भावुक रहेंगे सेहत पर ध्यान दीजिए, बाहर का ना खाएं करक, करक राशी वाले जातकों का आर्थिक पक्ष अच्छा हो सकता है चोट वा रोग से बचें, उत्सा बना रहेगा, कारे में रुची रहेगी कोई बड़ा काम करने का मन करेगा, अपने पार्टनर से थोड़ी दूरी बनाएं, आपके लिए अच्छा होगा सिंग, सिंग राशी वाले जातकों का दिन थोड़ा कमजोर रह सकता है आपकी मानसिक चिंताएं बढ़ सकती है, और ये विशेश रूप से धन और विद्ध से संबंधित हो सकता है ससुराल पक्ष से मिलने या उससे फोन पर बात करने से आपका मन प्रसन रहेगा कन्या, कन्या राशी वाले जातकों का मन प्रसन रहेगा परिवार के सदस्यों के साथ घरेलू कारें को पूरा करने का प्रियास करेंगे परिवार में आप सब की इच्छाएं पूरी करने में सफल रहेंगे मित्रों से संबंध प्रगान होंगे नौकरी में पदोननती का योग है तुला तुला राशी वाले जातकों के मन में आलस से और निराशा के भाव रहेंगे अधिक वाद विवाद में न पढ़ें और जितना हो सके शांती से बात करें वरिष्ट जनों का मार्क दर्शन प्राप्थ होगा वरिष्चिक वरिष्चिक राशी वाले जातकों का दिन अच्छा रहेगा आप कुछ नया पढ़ेंगे जिससे आपका ज्यान बढ़ेगा आपकी आई में भी व्रिद्धी होगी और आई के स्रोथ बढ़ सकते हैं कवमेट को अचानक सर्प्राइज मिलेगा आपका वैवाहिक जीवन सुखी रहेगा सेहत में भी फुर्ती रहेगी मकर मकर राशी वाले जातकों का दिन ठीक ठाक ही रहने वाला है बेकार की बातों पर ध्यान न दें कुम्ब कुम्ब राशी वाले जातकों का दिन सामान रहने वाला है क्योंकि आमदनी तो अच्छी होगी ही लेकिन खर्च भी काफी होंगे सेहत का पूरा ध्यान रखें आपको अपने और अपने परिवार की सदस्यों के स्वास्त को लेकर अस्पताल जाना पड़ सकता है मीन मीन राशी वाले जातकों को लाब के कई मौके मिलेंगे जिसे हम आज हाथ से जाने भी नहीं देंगे सेहत में कुछ उतार चड़ाव रहेगा कारियों में परिजनों का सहीयोग प्राप्त होगा वे जरुरत के समय आपके साथ खड़े रहेंगे अब अंत में जान लेते हैं आज का महा उपाई शुक्रवार के दिन सुभा के समय गौमाता को ताजी रोटी खिलाएं पाकी और भी ऐसी विडियो के लिए जुड़े रहें पंजाब केसरी के साथ